Hello everyone, welcome back to my gardening channel. दोस्तों, पाँच छः दिन पहले मैंने वीडियो डाली थी कि मेरे तो प्लांट्स मर गए और मैं अब तो बरसात में ही लूँगी, लेकिन पौधों को देखकर तो सारे वादे किए धरे दूर हो जाते हैं, रह जाते हैं और हम खुद अपने ही दिल को धोखा दे बैठते हैं। प्लांट जहाँ दिखे बस वहीं मन करता है कि ख़रीद लो भाई, अब गमले खाली दिख रहे हैं, अब ख़रीदो और लगा लो। तो हुआ क्या कि एनवायरनमेंट डे यानी पाँच जून के दिन सुबह गीता आंटी ने फ़ोन किया कि नीचे जल्दी आओ, ट्रक भर के प्लांट आए और तुम्हारी पसंद के भी बहुत सारे प्लांट हैं। तो मैंने कहा ठीक है अभी आंटी अभी आती हूँ। प्रॉब्लम क्या थी कि हस्बैंड ऑफिस गए नहीं थे, लेकिन जैसे ही हस्बैंड ऑफिस के लिए निकले वैसे ही मैं पटाख से नीचे गई और नीचे जाके देखा दो दो नर्सरी ऑनर नीचे थे, बहुत सारे प्लांट्स थे और मैंने पंद्रह मिनट के अंदर सारे प्लांट्स भी चेक कर लिए, वीडियो भी बना ली, नए प्लांट्स भी ख़रीद लिए, पेमेंट कर लिया और आ गई घर। टोटल मैंने सिक्स प्लांट लिए हैं। इस वीडियो में मैं सबके प्राइस बताऊंगी और इनके टोटल प्राइस है छः प्लांट टू फिफ्टी रुपीज़ में ली है। हालांकि मेरे को लग रहा है ढाई सौ रुपये में नहीं, ये शॉपिंग दो सौ में हो जानी चाहिए थी, क्योंकि दो kochia के प्लांट मुझे थोड़े से ज़्यादा लग रहे हैं। लेकिन दोस्तों इतनी गर्मी है और वो अपनी सर्विसेज देने खुद सोसाइटी के प्रीमाइसेस में आए हैं, तो इससे बढ़िया और क्या होगा। और मुझे नहीं लगता कि ये अच्छा होता कि मैं अपने स्वार्थ के लिए इतनी गर्मी में अपने बेटे को नर्सरी में लेके जाती। वो और मैं लू लगने से दोनों को ही हीट स्ट्रोक हो सकता था। तो थोड़े बहुत पैसे अगर हमें किसी प्लांट के लिए एक्स्ट्रा देने पड़ जाते हैं, अगर हमारे पास ही खुद चल के प्लांट आ रहा है तो उसमें कोई बुराई नहीं है। अगर आपके आसपास भी साइकिल नर्सरी वाले आते हैं तो आप उनसे प्लांट ज़रूर ख़रीदें। सबसे पहला प्लांट हमारा ये हमने लिया चालीस रुपये में मैक्सिकन pitunia का, और ये हाइब्रिड है, पिंक कलर का लिया, लेकिन मेरी तो लॉटरी ही लग गई। एक ग्रो बैग में मुझे तीन प्लांट मिल गए, एक हाइब्रिड pitunia है और एक देसी मैक्सिकन pitunia जिस पर पर्पल कलर के फ्लावर आते हैं, और एक हमारा अपराजिता का पौधा। अब देखिए इनमें से किसी भी प्लांट को मैं अलग नहीं करूँगी, इसी में ही इसी ग्रो बैग को लगा दूँगी। तो ये जितने भी प्लांट लिए मैंने अपने गमलों के साइज़ के हिसाब से लिए। बहुत मेरे गमले दस दस इंच के हैं सिरामिक वाले, उनमें मैं लगाऊंगी। चालीस रुपये में बहुत अच्छी डील मिल गई मुझे। दूसरा भी चालीस रुपये में फाइकस, हालांकि कुछ नर्सरी वाले यहाँ इन्हीं फाइकस को दो सौ, ढाई सौ, तीन सौ में भी देते हैं। कोई ने बॉन्साई इतने से प्लांट को बॉन्साई कह के बेचता है, कोई टोपियारी कह के बेचता है, लेकिन ये बिल्कुल जनरल सा प्लांट है। चालीस रुपये में ही नर्सरी पे भी मुझे मिलता, तो बहुत अच्छी डील है। hardyplant है, मेरे पास ऑलरेडी एक है। थर्ड प्लांट ये goldenpothos यानी कि moneyplant, इसका प्राइस उन्होंने साठ रुपये बताया था, तो साठ रुपये बहुत ज़्यादा नहीं थे। अब साठ बताया कितना, क्योंकि मैंने तो टोटल अमाउंट पे किया है, मे बी कि उन्होंने पचास का लगा लिया इसको।
तो दो ब्रांच हैं और दोनों में ही ग्रोथ है। नीचे से भी इसमें से ब्रांच निकल रही है। अगर मैं नर्सरी जाती तो ये प्लांट मुझे अस्सी या नब्बे रुपये का मिलता इस सीज़न में, क्योंकि पचास साठ रुपये मिलते हैं सर्दियों में इस प्लांट के और तब क्योंकि सारी पत्तियाँ झड़ चुकी होती हैं इनकी। तो मुझे सही डील मिल गई। और अब दो नेक्स्ट पौधे हैं हमारे ये kochia के। kochia का सही बताऊँ तो पच्चीस और तीस से ज़्यादा का नहीं होता ये प्लांट, क्योंकि ये अब सीजनल प्लांट है, इस पर कोई बड़े साइज़ के फूल भी नहीं आते हैं और बहुत सारी नर्सरियों में इसकी पाँच पाँच दस दस रुपये में पौध में मिलती हैं। हालाँकि ये नेचुरली थोड़ा गोल शेप में होता है, लेकिन ये थोड़े लंबे जा रहे थे। लेकिन वही बात है कि इन्हें ले, मैं पिछली बार गई थी तो मुझे प्लांट मिले नहीं थे, घर पर ही मिल गए तो मैंने दस बीस रुपये इनका फालतू दे दिए। ठीक ही है यार, इतनी भी शिकायतें नहीं करनी चाहिए किसी से भी। और सबसे लास्ट में लिया है हमने ये मरवे का पौधा। मरवे का पौधा उन्होंने पचास रुपये का मुझे बताया था, बट पता नहीं चालीस का लगाया पचास का, क्योंकि वही है कि मैंने टोटल अमाउंट पे किया था। पचास रुपये का पौधा है और इसमें नीचे टर्टल वाइन भी ग्रो हो रखी है, साथ ही एक हर्ब होती है इस आ, वो हर्ब का मुझे नाम नहीं पता, साइड में जो गोल सी जो ब्रांच जा रही है इसको भी मैं नहीं हटाऊँगी। और पत्ते काफ़ी अच्छे हैं, हालाँकि मरवा तो ऐसे होते हैं कि सीड डालो कहीं भी ग्रो हो जाते हैं, लेकिन अभी मेरा भी ग्रो नहीं हो रहा क्योंकि बरसात के सीज़न में इसके बीज अपने आप ही उग जाते हैं। और आपको सच बताऊँ तो अगर मैंने इस प्लांट की तीन बार भी इसकी चटनी बना के खा ली तो इसकी कीमत से ज़्यादा ही पैसे वसूल हो जाएँगे। वाकई में खुशबू अच्छी होती है और चटनी तो उसकी बहुत ही स्वादिष्ट लगती है प्याज के साथ। तो दोस्तों छः प्लांट मैंने ये टू फिफ्टी रुपीज़ में लिए। थोड़े बहुत एक्स्ट्रा मान लीजिए आपकी, आपको लग रहा होगा कि आपके यहाँ सस्ते मिलते हैं, लेकिन कुछ प्लांट कहीं महंगे मिलते हैं, कुछ प्लांट कोई कहीं सस्ता मिलता है। छोटे छोटे से बेबी प्लांट भी इसमें ग्रो हो रखे हैं। देखने में तुलसी जैसे ही लगते हैं, लेकिन बाद में थोड़ा बड़ा होने पर डिफरेंट लगते हैं। इतनी गर्मी में अगर हम कहीं जाने में दिक्कत महसूस करते हैं तो ये नर्सरी वाले इतनी गर्मी में हमारे पास आकर हमें सर्विसेज दे रहे हैं, प्लांट दे रहे हैं, तो हमें थोड़े बहुत एक्स्ट्रा पैसे हमें ख़रीद लेना चाहिए। इनकी भी कमाई होनी चाहिए दोस्तों, इनको भी अपने बच्चों का पेट भरना है। तो अगर आपके आसपास कहीं भी ऐसे मोबाइल नर्सरी यानी कि छोटे ट्रक में या साइकिल पर ऐसे पौधे वाला मिलता है तो ज़रूर ख़रीदें और उनको फाइनेंशियली आप सहायता कर सकते हैं। आपको मेरी शॉपिंग कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए happy gardening, go green friends.